नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी apniekaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग AKTU के बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्कुलर के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो कि आपके ऑड सेमेस्टर का जो रिजल्ट आया उसमें यूएफएम केस के बारे में है। जिन भी बच्चों का यूएफएम के केस के कारण जो रिजल्ट नहीं आया उनको क्या करना है वो यहाँ पर बताया गया है। तो देखिए क्या कह रहे हैं, शैक्षिक सत्र 2023-24 के विषम सेमेस्टर द्वितीय चरण की परीक्षाओं के अनुचित साधन प्रयोग के अंतर्गत आने वाले छात्र छात्राओं के संबंध में। तो क्या है देखिए, कह रहे हैं, महोदय कृपया उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत करना है कि शैक्षिक सत्र 2023-24 के विषम सेमेस्टर के द्वितीय चरण की परीक्षाएं जो कि 6 मार्च से 30 मार्च के मध्य संपन्न कराई गई थी, उक्त परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले छात्र छात्राओं के परीक्षा के दौरान अनुचित साधन यानी कि यूएफएम अनफेयर मीन्स के अंतर्गत पाए गए ऐसे सभी छात्र छात्राएं अपना स्पष्टीकरण पत्र के माध्यम से दिनांक 18 जून 2024 तक परीक्षा विभाग ये दिया हुआ aktu ufm at gmail dot com पर प्रेषित करना सुनिश्चित करें। यानी कि अगर आपको लगता है कि आपका कोई स्पष्टीकरण है, आपका यूएफएम केस हुआ था, तो आप 18 जून तक जो अपना स्पष्टीकरण दे सकते हैं। कह रहे हैं उसके बाद आगे, ताकि संबंधित छात्र छात्रा के परीक्षा परिणाम जारी करने होने से पूर्व संबंधित छात्र के द्वारा प्रस्तुत पक्ष पर यूएफएम समिति द्वारा अवलोकन करते हुए यथोचित निर्णय लिया जा सके। यानी कि जो भी आप भेजेंगे उसको देखते हुए कि क्या सही है क्या गलत है वो अपना निर्णय लेंगे। यदि किसी छात्र छात्रा द्वारा निर्धारित उक्त तिथि तक अपना पक्ष प्रस्तुत नहीं किया जाता है तो विश्वविद्यालय द्वारा यह मान लिया जाएगा कि संबंधित छात्र छात्र को कुछ नहीं कहना है। यानी कि अगर आप नहीं भेजोगे तो ऑब्वियस सी बात है यही कहेंगे कि हाँ आपने जो भी आपके साथ हुआ था वो सही था, उसमें आपको कुछ भी नहीं कहना है। अब आगे कह रहे हैं कि उक्त के अतिरिक्त यह भी सूचित करना है कि संबंधित छात्र छात्रों द्वारा स्पष्टीकरण देते समय अनुक्रमांक एवं संबंधित विषय कोड अवश्य लिखा जाए तथा ईमेल केवल एक बार ही किया जाए। यानी कि अपना जब डिटेल देंगे तो उसमें अपना अनुक्रमांक यानी कि रोल नंबर और अपना सब्जेक्ट कोड जिसमें आप यूएफएम केस में पकड़े गए थे वो ज़रूर दोनों चीज़ें मेंशन करें। यह है तो यही है मेन सूचना थी कि अगर आपका यूएफएम था फेज़ टू में तो आप जो है अपना स्पष्टीकरण 18 जून 2024 तक ये दिए गए aktu ufm at gmail dot com पर अपना जो है स्पष्टीकरण भेज सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों के साथ Share करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।